नमस्ते है जी, Dhairyawan Healing Science से मैं हूँ Dhairyawan, आपका अपना हीलिंग मास्टर। दोस्तों, कोरोना की एक नई लहर आ गई है। बहुत सारे केसेस इंडिया में देखने को मिल रहे हैं। हाँ, आपके शायद आपके भी शहर में कई केसेस मिल गए होंगे। तो रेकी हीलिंग में हम कैसे कोरोना से अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, अपने परिवार को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, अपने आसपास के लोगों को, अपने मोहल्ले वालों को, जिन लोगों तक हम अपनी दृष्टि पहुंचा सकते हैं वहाँ तक के लोगों को हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, और जिन्हें ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं, जिन्हें ऐसे सिम्टम्स हो गए हैं, उन्हें कैसे हम बचा सकते हैं, कैसे हम जल्दी रिकवर कर सकते हैं, कैसे बहुत जल्दी उनकी तबीयत ठीक कर सकते हैं, इस पर आज मैं चर्चा करने वाला हूँ। ये वीडियो बेसिकली हीलर्स के लिए है, तो हीलर्स को क्या करना है वो तो मैं समझाऊंगा। आम लोगों के लिए एक एंजल नंबर भी बताऊंगा, तो आप जो हीलिंग साइंस नहीं जानते हैं वो एक एंजल नंबर लिख लीजिएगा। सबसे पहले जिस किसी को भी कोरोना के सिम्टम्स दिख रहे हैं, फीवर है, बुखार है, सर्दी जुकाम जो भी है, लग रहा है कि बढ़ा हुआ है, उस समय क्या करना है, स्पाइरल चौकोरे से उन्हें क्लीन करना है। स्पाइरल चौकोरे के लिए एक पूरा वीडियो मैंने बनाया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्पाइरल चौकोरे में क्या होता है कि चौकोरे का जो शेप होता है उसको हम इस तरह से लेते हैं, हम्म? चारों दिशा से, जैसे एक पर्सन इसका फ्रंट से, लेफ्ट से, राइट से और पीछे से, ऊपर से चौकोरे बनाया और इस तरह से धीरे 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 नीचे लेकर के निकाल करके उसको नमक पानी में हमने डाल दिया। तो चौकोरे से उनके ऑरा को क्लीन करना है, बेसिकली उनके आभा मंडल को क्लीन करना ही यहाँ पे मकसद है चौकोरे के ज़रिए। दूसरा तरीका क्या, शामिन सिंबल का प्रयोग करना है। शामिन सिंबल को अपने हाथों में बनाना है और दूसरा आपता सिंबल बनाना है। शामिन और आपता देखने में कुछ कुछ एक जैसे लग सकते हैं, लेकिन शामिन और आपता दोनों बनाना है। शामिन बॉडी पेन, हड्डियों का दर्द, तबीयत, बुखार, ये सब में काम आता है, जिसका पूरा वीडियो है, समझाया हुआ है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बेटा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सारे जो सिंबल्स हैं वो रेकी हीलिंग के ग्रैंड मास्टरशिप के सिंबल्स हैं, तो ये अनलिस्टेड फॉर्म में है, तो आपको मेरे चैनल में नहीं मिल पाएगा, खोजोगे तो भी नहीं मिल पाएगा, क्योंकि ये क्लासेस जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं उसकी, उनके लिए बनाया गया है। तो आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से उसको क्लिक करके देख सकते हो कभी भी, हम्म, क्योंकि सीखना भी इम्पोर्टेंट है आपके लोगों को ठीक करने के लिए। तो शामिन सिंबल के बारे में देख लीजिएगा। फिर अगला सिंबल है आपता, जो कि है सामंजस्य के लिए, अंदर से बाहर का सामंजस्य, लोगों के बीच सामंजस्य, वातावरण से सामंजस्य, ब्रह्मांड से सामंजस्य, अपने अंतरात्मा से सामंजस्य, अपने मन और हृदय का सामंजस्य। इस पर भी मैंने एक पूरा डिटेल वीडियो है आपका, उसे भी देख लेना और गहरा समझना है तो। वैसे इतनी मुद्दे वाली बात काफ़ी है। शामिन और आपता सिंबल को बना करके आप अपने हाथों में बना लेंगे और फिर अपने मरीज़ पर भी वही सिंबल बना लेंगे और उन्हें हील करना शुरू कर देंगे।
यदि आप करुणा रेकी जानते हैं, ये तो ग्रैंड मास्टर तक के सिंबल्स थे, यदि आप करुणा रेकी जानते हैं तो जोनार सिंबल का भी उपयोग करेंगे, क्योंकि ये पास्ट लाइफ को क्लीन करता है। किसी भी हीलिंग में अगर पास्ट लाइफ को क्लीन करना हम जानते हैं, किसी भी रेकी हीलिंग में अगर हम पास्ट लाइफ को कि आ, हमारे कर्मास को या कॉर्ड्स को हम कट कर लेते हैं, पास्ट लाइफ को हील कर लेते हैं, तो वो चीज़ बहुत जल्दी रिकवर होती है। जोनार सिंबल अगर आपके पास नहीं भी है तो भी परेशान ना होना, प्रार्थना भी काफ़ी है, क्योंकि आप ऑलरेडी ग्रैंड मास्टर हो। तो करुणा रेकी का आपके पास अटेनमेंट है तो जोनार सिंबल का उपयोग करेंगे। अब क्या करना है, इन सारे सिंबल्स को हाथों में और आपके मरीजों में बनाकर उन्हें तीन से पाँच मिनट के लिए हील करना है। तीन मिनट सफिशेंट होता है। कभी-कभी लगता है कि और ऊर्जा निकल रही है, अभी और ज़रूरत है, तो आप पाँच मिनट तक के लिए भी हीलिंग दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। नाउ ये तो हो गया हीलर्स के लिए। आम इंसान या कोई भी हीलर जो पेशेंट है उनको सबसे पहले कोरोना से बचे रहने के लिए सेवन चक्रा ब्रेसलेट सबसे गुड होता है। सेवन चक्रा ब्रेसलेट बचे रहने के लिए भी, और अगर हो भी गया है तो अपने मरीज़ को ये पहना दीजिए या आप खुद पहन लीजिए। मरीज़ को हुआ तो मरीज़ पहनेगा, अगर आपको हुआ है तो आप, मतलब बचने के लिए भी और रिकवर करने के लिए, दोनों के लिए ही सेवन चक्रा ब्रेसलेट बहुत उत्तम है। बहुत समझदारी से इसे बनाया गया है, तो इसका उपयोग करें। जो लोग हीलिंग नहीं जानते हैं उन्हें ये पहना दीजिए, और जो लोग आप देख रहे हैं तो आप इसे ले करके हील करके पहन लीजिए। किसी योग्य हीलर से हील करवा कर लेना ताकि वो एनर्जाइज्ड हो जाए और उसका उपयोग आप कर सकें। एक और क्रिस्टल होता है लावा। अगर आप सेवन चक्रा नहीं पहनते हैं तो लावा भी अगर पहनते हैं तो भी बहुत शानदार चीज़ है ये। लावा आपको हमेशा बचाए रखता है इस तरह के वायरसेस से, इस तरह की नज़रों से भी बचा कर रखता है, तो ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एंजल नंबर लिख लीजिए एक, three three one comma three three six comma three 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 nine. ये angel number left body part में काले रंग के पेन से, समझ गए, काले रंग के पेन से लेफ्ट बॉडी पार्ट में कहीं भी आप लिख लीजिए। एंजल नंबर का प्रयोग भी कैसे करते हैं इस पर भी मैंने बहुत अच्छे से वीडियो बनाया हुआ है, कभी वो भी देख लीजिएगा, ज़रूरत नहीं है लेफ्ट बॉडी पार्ट में सीधा लिख लेना। आशा करता हूँ इस समय जब एक महामारी फिर से दस्तक दे रही है हमारे संसार में, आप एक अच्छे हीलर बनकर लोगों की मदद करेंगे। आशा करता हूँ ये अध्याय आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं आने वाले अध्यायों में, तब तक के लिए नमस्ते जी।